दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके खास चैनल रेडिट में। आज मैं लेकर आपके सामने अधिगम के प्रमुख सिद्धांत और इसी सीरीज में आज जो नंबर है वो है पैवलव। पैव देखो पैवलव नाम है लेकिन कभी पावलाव भी बोलते हैं, पावलाव, ठीक है ना। प्रोनाउंसिएशन अलग अलग भी हो सकती है इनकी, लेकिन जो रियल प्रोनाउंसिएशन है वो इंग्लिश वर्ड में होती है पैवलव। तो इन्होंने अपना संबद्ध प्रतिक्रिया का सिद्धांत दिया है। इस सिद्धांत में क्या है, किस पर प्रयोग किया, क्या इससे निष्कर्ष निकला और इनके सिद्धांत का शिक्षा में क्या महत्व है, सब कुछ डिटेल में समझेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि पैवलव जी का जो संबद्ध प्रतिक्रिया का सिद्धांत क्या है। इससे पहली वीडियो में हमने थॉर्नडाइक का प्रयत्न और भूल का सिद्धांत बताया था, किस पर प्रयोग किया था, कैसे शिक्षा में आया था, सब कुछ डिटेल में बताया था। आप लिस्ट में जाकर इससे पहली वीडियो चेकआउट कर सकते हैं। फिलहाल आज हम पैवलव के इस प्रयोग, इस सिद्धांत की बात करते हैं। तो शुरू करते हैं। देखो, अधिगम के इस सिद्धांत का प्रतिपादन रूसी मनोवैज्ञानिक आई पैवलव ने किया था। पूरा नाम क्या है इनका? आई पैवलव ने किया था। क्या सिद्धांत का क्या नाम है? संबद्ध प्रतिक्रिया का सिद्धांत। संबद्ध प्रतिक्रिया का सिद्धांत। इन्होंने सबसे पहले उद्दीपन और अनुक्रिया के संबंध को अनुबंध द्वारा व्यक्त किया। देखो, एक तो होता है उद्दीपन और एक होता है अनुक्रिया। पहली वीडियो में मैं समझा चुका हूं ये क्या होता है, एक बार फिर से बता देता हूं। उद्दीपन का मतलब होता है जो चीज हमें अट्रैक्ट कर रही है, अपनी ओर खींच रही है, और अनुक्रिया होती है उसको पाने के लिए हम क्या प्रतिक्रिया कर रहे हैं, क्या कोशिशें कर रहे हैं, क्या प्रयत्न कर रहे हैं। वो होता है जैसे कि ये रोटी है और ये यहाँ पर कुत्ता है, इस ये कुत्ता इस रोटी को पाना चाहता है, तो रोटी इसके लिए उद्दीपन होगी और जो प्रतिक्रिया करेगा, जो ये अनुक्रिया करेगा वो अनुक्रिया होगी, जो ये कोशिश करेगा। अब बात करते हैं पैवलव के प्रयोग की। पैवलव ने अपना प्रयोग पशुओं पर किया। सबसे पहले उन्होंने अपना प्रयोग कुत्ते पर किया। कैसे प्रयोग किया? कुत्ते को एक निश्चित समय पर भोजन दिया जाता था। एक जैसा हमको छह बजे मान लो या पांच बजे मान लो, एक निश्चित समय पर भोजन दिया जाता था। भोजन देखते ही उसकी लार टपकने लगती थी। कुछ दिनों बाद भोजन देने से पहले घंटी बजाई जाने लगी। देखो क्या होने लगा, देखो जैसे भोजन वो देखता था उसकी लार टपकने लगती थी। अब क्या हुआ, कुछ दिन बाद भोजन देने से पहले घंटी बजाई जाने लगी, यानी कि भोजन आने वाला है उससे पहले ही घंटी बजा दी जाती थी और उसके बाद भोजन लाया जाता था। उन्होंने स्वाभाविक उद्दीपन भोजन को घंटी बजने के कृत्रिम उद्दीपन से जोड़ दिया। देखो स्वाभाविक उद्दीपन क्या था? भोजन था। कुत्ते को कौन खींच रहा था अपनी ओर? भोजन खींच रहा था, ठीक है। उससे पहले भोजन लाने से पहले इन्होंने एक घंटी ली और घंटी बजानी शुरू कर दी। घंटी बजानी शुरू कर दी। तो ये जो घंटी बजाई हमने खुद से बजाई, ये तो जो नेचुरली चीज होने वाली थी, जो भोजन दिया जाता था वो क्या था हमारा एक स्वाभाविक उद्दीपन था। क्या था हमारा भोजन? स्वाभाविक उद्दीपन था। उससे पहले घंटी बजाने लगी, उसको बोला गया कृत्रिम उद्दीपन, जो हमने खुद से जोड़ा, ठीक है, जिसके फलस्वरूप कुत्ता लार टपकाता था।
इसके बाद उसने कुत्ते को भोजन न देकर केवल घंटी सुनाई। घंटी की आवाज सुनते ही बिना भोजन देखे कुत्ते ने स्वाभाविक प्रतिक्रिया लार बहना की। इस प्रकार अस्वाभाविक और कृत्रिम उद्दीपन की प्रति भी स्वाभाविक प्रतिक्रिया लार बहने में परस्पर संबंध स्थापित हो गया। ये संबंध प्रतिक्रिया कहलाती है। देखो संबंध प्रतिक्रिया समझिएगा। जो कुत्ता था उसे भोजन देख के उसकी लार टपकती थी, ठीक है, जैसे भोजन सामने आया उसकी लार टपकती थी, भोजन मिल जाता था। कुछ टाइम बाद क्या किया कि पहले तो घंटी बजाई जाने लगी, उसके बाद भोजन लाया गया। घंटी बजाई जाने लगी, भोजन लाया गया। तो कुत्ते को समझ आ गया कि घंटी बजने का मतलब है कि भोजन आने वाला है, भोजन आ चुका है। एक दिन क्या हुआ, घंटी तो बजा दी गई और कुत्ते की लार बहना शुरू हो गई, लेकिन भोजन नहीं आया। जहां उसका कनेक्शन, उसकी लार का कनेक्शन किससे था? भोजन के साथ था। अब उसका कनेक्शन किसके साथ हो चुका था? घंटी के साथ हो चुका था। उसे पता था घंटी बजेगी तभी भोजन आता है। तो घंटी बजते ही उसकी लार बहना शुरू हो गई, जो एक स्वाभाविक क्रिया थी। और घंटी बजना तो हमारे हाथ में था, यानी हम अपने अकॉर्डिंग उसकी लार बहा रहे थे, ठीक है। तो यहां पर संबद्ध कर दिया गया, किससे? जो स्वाभाविक उद्दीपन था उसे कृत्रिम उद्दीपन से कनेक्टेड कर दिया गया, संबद्ध कर दिया गया। यही क्या है? संबद्ध प्रतिक्रिया का सिद्धांत है। अब इसके बारे में थोड़ा सा यहां पर समझ लेते हैं। देखो भोजन क्या था? एक स्वाभाविक उद्दीपन था, एक खिंचाव था, और इससे स्वाभाविक प्रतिक्रिया क्या होती थी? लार बहती थी। भोजन देख के कुत्ते की लार बहती थी, तो स्वाभाविक जो होना ही होना था भोजन था, और जो स्वाभाविक प्रतिक्रिया होनी होनी थी लार बहती थी। एक दिन क्या किया, जो भोजन को घंटी की आवाज से जोड़ दिया गया। भोजन तो क्या था? स्वाभाविक उद्दीपन, और कृत्रिम उद्दीपन जो खुद से हमने जोड़ा, कृत्रिम रूप से जोड़ा, अननेचुरल रूप से जोड़ा, घंटी की आवाज को हमने उससे जोड़ दिया, तो लार निकलना स्वाभाविक होगी, ठीक है। एक दिन भोजन नहीं आया, खाली घंटी की आवाज बजाई, तो कृत्रिम उद्दीपन लार फिर भी लार निकल गई, ठीक है, स्वाभाविक उद्दीपन से कनेक्टेड हो गई। तो आप पहला पॉइंट देखिए और तीसरा लास्ट पॉइंट देखिए, यहां पर भोजन कनेक्टेड था लार निकलने से, अब घंटी का बजना कनेक्टेड हो चुका था लार निकलने से, यानी कृत्रिम उद्दीपन को आपने स्वाभाविक प्रतिक्रिया के साथ जोड़ दिया। यही पैवलव का संबद्ध प्रतिक्रिया का सिद्धांत है। आगे चले तो इसका शिक्षा में महत्व देख लेते हैं। क्या शिक्षा में महत्व है? यह सीखने की स्वाभाविक विधि है। इसकी सहायता से बुरी आदतों, भय संबंधी रोगों का उपचार कर सकते हैं। इसके बाद इससे अच्छे आचरण व अनुशासन की भावना का विकास किया जा सकता है। इसके बाद अनुकूल कार्य करवाने में इस सिद्धांत का प्रयोग करना चाहिए। यह सिद्धांत बालकों के समाजीकरण करने व वातावरण से सामंजस्य स्थापित करवाने में सहायक है, सहायक है।
और लास्ट, यह सिद्धांत उन विषयों की शिक्षा में उपयोगी है जिनमें चिंतन की आवश्यकता होती है, जैसे सुलेख, अक्षर विन्यास आदि। तो कुल मिला के ये शिक्षा में महत्व है। इससे पहले हमने क्या पढ़ा, हमने स्वाभाविक उद्दीपन को कृत्रिम उद्दीपन से जोड़ दिया, ठीक है। तो यही क्या है आपका, यही आपका पैवलव का संबद्ध प्रतिक्रिया का सिद्धांत है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगी प्लीज लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना ताकि इस प्रकार की वीडियो आपके लेकर आते रहे। Thank you so much for watching this video.